हाय गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आज मैं आप सब लोगों को गुड न्यूज़ देती हूँ। मेरी यूट्यूब की फर्स्ट पेमेंट आ गई है। आज 22 दिसंबर है और आज मेरी सुबह सुबह मेल आया था तो मैंने अकाउंट चेक किया तो मेरे पेमेंट आ चुकी है। इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी और बहुत सारी बातें आपके साथ ऐसी शेयर करूंगी जो भी यूट्यूबर हैं और मेरे पास कमेंट करते हैं कि मैंने ऐसा क्या किया, डीमोटिवेट हो चुके हैं, तो मैं आपको रियल बात है वो बताऊंगी उस वीडियो के अंदर। कुछ बातें ऐसी हैं जो आपके साथ शेयर करूंगी। तो मुझे यूट्यूबर देख रहे हैं जो वीडियो बनाते हैं तो वो मेरे को जो है सब्सक्राइब जरूर कर लेना इस चैनल को, ताकि आपके पास उस वीडियो की लिंक पहुंच जाए। तो चलिए फिर मैं बताती हूँ कि आज हम क्या बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने एक वीडियो में बताया था कि जब मैं हम जीन्स को यूज करते हैं तो क्या करते हैं, नीचे से कट कर लेते हैं, paydan वगैरह के नीचे लगाते हैं उसमें, तो नीचे से कट कर लेते हैं, लेकिन ये वाले पार्ट बच जाते हैं इस तरीके से, ये किसी काम के नहीं होते हैं फिर हमारे लिए। तो आज इनसे हम बनाने वाले हैं बहुत ही सॉफ्ट और गुदगुदा सा paydan और बहुत ही प्यारा लुक आने वाला है इस paydan का। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए जरूर देखना पूरा, तभी आपको समझ में आएगा। तो देखिए इस तरीके के ये पीस हैं और आप पुरानी जींस और आपके पास पड़ी है तो वो भी यूज कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि आपके पास इस तरीके के पीस ही हो। तो देखिए छोटे छोटे पीस ऐसे बचे हुए हैं, इन सबको हम उठा के मैंने जो है रख रखा था, तो इन सबको हम आज यूज करने वाले हैं।
तो हमको क्या करना है, इसके अंदर जितना भी सॉफ्ट पीस हैं उनको हम कट करके निकाल लेंगे। तो मैं कट करके दिखाती हूँ कि मैं कहाँ कहाँ से किस तरीके से इसमें से सॉफ्ट पीस निकालूंगी। तो आगे की साइड से इतना पार्ट इसका यहाँ से सॉफ्ट है तो इसको कट करके निकाल देंगे, मतलब जो बेल्ट है ऊपर का वो हमारे काम में नहीं आएगा। और पॉकेट को भी आप यूज कर सकते हो। तो ये एक साइड से इस तरीके से मैंने निकाल लिया है, दूसरी साइड से भी हमें इस तरीके से निकाल लेना है। इसमें से जितने आपको सॉफ्ट सॉफ्ट पीस आपको लगे कि ये सॉफ्ट पीस है उसको आप निकाल लेना। हमें हार्ड नहीं चाहिए इसमें, क्योंकि हमें सॉफ्ट जो है गुदगुदा सा paydan banana है इससे। और पीछे से देखिए ये वाला पार्ट इसका सॉफ्ट था तो इसको कट करके इस तरीके से निकाल लेंगे। आ, मतलब हमारे पास ये जो पट्टी है ये पौने दो इंच की होनी चाहिए कम से कम, इतनी चौड़ाई होनी चाहिए, वही पीस हमें कट करके निकालना है। तो इस तरीके से निकाल ली है। अब मैंने एक जीन्स ली है, पुरानी जीन्स है ये। तो नीचे से हमने इस तरीके से जो है फोल्डेड पार्ट है वो कट करके इसका निकाल दिया। अब यहाँ से हम इसको मेजर करेंगे, सोलह इंच की लंबाई से हमें ये यहाँ से कट करनी है। दूसरा पीस भी इस तरीके से कट करके निकाल लेंगे यहाँ से। अब देखिए यहाँ से देखिए हम इस तरीके से इसको सीधा करेंगे।
बीच में से काट लेंगे इसको। थोड़ा सा हार्ड है तो थोड़ा सा स्लो कट रहा है। अब नीचे से देखिए इस तरीके से हम कट करेंगे और इसको सीधा कर लेंगे। टेढ़ा पार्ट जितना भी है उसको कट करके निकाल देंगे और सीधा करने के लिए ऐसे फोल्ड करेंगे, सेंटर से सेंटर मिलाएंगे सिलाई का और फिर साइड में जितना भी एक्स्ट्रा पार्ट होगा उसको कट करके निकाल देंगे दोनों साइड से। तो ज़्यादा टेढ़ा मेढ़ा नहीं है, लेकिन थोड़ा सा टेढ़ा है फिर भी निकाल देंगे, फिनिशिंग अच्छी आएगी तो अच्छा लगेगा। दूसरे पार्ट को भी सेम तरीके से कट करके ले लेंगे। तो दोनों पार्ट मैंने कट कर लिए हैं, बिल्कुल सीधे कट किए हैं। अब एक पार्ट के ऊपर दूसरे पार्ट को ऐसे रखेंगे, सीधी साइड दोनों के अंदर है, यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद हम इसको सीधा करेंगे। अब देखिए हमको क्या करना है, इधर की साइड से इसकी लंबाई का मेजर करना है। तो जितना भी आ रहा है उतना मैंने ले लिया है और यहाँ से हमने पहले से मेजर करके इसको कट किया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर हमें दो इंच पे इस तरीके से मार्किंग करना है और ये मार्किंग हमें पूरे में करनी है और चारों तरफ करनी है। ये मार्किंग दो इंच की मार्किंग करनी है। और फिर देखिए इस तरीके से बिल्कुल पतली पतली बारीक बारीक हमें कटिंग करनी है इसकी, बिल्कुल वन पॉइंट के आसपास इतनी बारीक हमें कटिंग करनी है यहाँ से इसकी, और इक्वल कटिंग करनी है बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। तो ये देखिए आसानी से कटिंग हो रही है इसमें, क्योंकि जीन्स इतनी भी हार्ड नहीं होती है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से जो है हम इसको पूरे को राउंड में हमें कट करके लेना है। तो चारों तरफ से देखिए मैंने इस तरीके से इसको कट कर दिया है। लास्ट किनौर के ऊपर देखिए इस तरीके से कटिंग करेंगे, हमें किनौर कट नहीं करना है। तो इस तरीके से देखिए बिल्कुल ही फिनिशिंग के साथ कटिंग हो जाती है चारों तरफ। इस काम को आप धूप में बैठकर आराम से कर सकते हो। अब देखिए मैंने दो इंच चौड़ी ये पट्टी कट करके ले ली है जीन्स की ही। इसको क्या करेंगे हम देखिए इस तरीके से कट करेंगे और आधा इंच हम छोड़ देंगे, पूरा अंदर आगे तक नहीं जाना चाहिए कटिंग, और इस तरीके से कटिंग करेंगे। इस तरीके के हमने ढेर सारे पीस कट करके ले लिए हैं। अब देखिए हमको क्या करना है, इस तरीके से सीधी साइड ऊपर की तरफ ऐसे करते हुए हमको यहाँ पर रखना है। जितनी नीचे वाले पार्ट की कटिंग है उसको छोड़ते हुए फिर इसको रखना है। और देखिए जो हमने आधा इंच हमने जो कटिंग नहीं किया था उसके ऊपर सिलाई कुछ इस तरीके से चलाएंगे। और छोटे छोटे पीस हैं तो पीस के ऊपर पीस रखते हुए ऐसे ज्वाइंट करते जाएंगे और सीलते जाएंगे। कॉर्नर पर आने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ से देखिए हमको घुमा लेनी है मशीन के ऊपर ये पार्ट। और फिर देखिए दूसरा पार्ट रखेंगे यहाँ पर और सेम तरीके से जैसे हमने ये सीला है इसी तरीके से इसको भी हम यहाँ पर सील लेंगे।
तो गाइस छोटे छोटे पीस भी मैंने इसके अंदर बहुत सारे ज्वाइंट किए हैं, वो आपको आगे देखने के लिए मिलेंगे वीडियो में। तो आपके पास कितना भी छोटा पीस हो, लेकिन हम जब उसकी अच्छे से फिनिशिंग से कटिंग करेंगे तो सारे पीस जोड़ते जाएंगे और सीलते जाएंगे। और इसमें मैंने दो कलर लिए हैं, एक डार्क कलर है और एक लाइट कलर है। तो इससे इसका लुक जो है और भी ज़्यादा अच्छा आएगा बनने के बाद। तो दूसरी साइड भी देखिए, इसी तरीके से हमें इसको सील लेना है। तो गाइज अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके, क्योंकि इस चैनल पर हर रोज़ DIY की नई नई टिप्स आती रहती हैं। तो देखिए इस तरीके से एक राउंड मैंने पूरा इसमें लगा लिया है। अब दूसरा राउंड कैसे लेंगे, मैंने लाइट कलर का लिया है दूसरे राउंड के लिए और वैसे ही रखा है, जो पहले सिलाई लगा रखी है वो ढक जानी चाहिए, इतना ऊपर चढ़ा के इसको रखना है। और इसको भी सेम तरीके से हमें यहाँ से देखिए आधा इंच जो हमने रखा था उसके ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। यहाँ कॉर्नर पर आने के बाद देखिए हम मैंने इसको कटिंग नहीं किया, लेकिन ऐसे ही इस तरीके से आप इसको फोल्ड कर सकते हो। बस आपको थोड़ा सा ध्यान करना है कि आपको थोड़ा फिनिशिंग से कटिंग करना है इसको, और फिनिशिंग से ही आप इसको आपको इसको सीलना है। जल्दबाजी नहीं करनी है, जल्दबाजी से फिर अच्छा नहीं बनेगा, लुक प्यारा नहीं आएगा। तो थोड़ा सा आपको फिनिशिंग पे ध्यान देना है कटिंग करते टाइम ज़्यादातर। तो इस तरीके से बहुत ही खूबसूरत सा ये हमारा और सॉफ्ट सा जो है door mat बनकर आएगा। आप इसको बड़ी साइज़ में kalin की तरह भी बना सकते हो गाइस, इसका लुक बहुत प्यारा आएगा। फाइनल लुक आप देखोगे तो आपको पता चलेगा। और आपको पसंद आए तो आप लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। तो देखिए अब मैंने इसमें तीसरा पार्ट रखा है, तो तीसरे पार्ट को भी हम सेम तरीके से रखेंगे। देखिए इसमें मैं छोटे छोटे पीस रख रही हूँ, छोटे छोटे पीस मैंने ज्वाइंट किए हैं। जितना टेढ़ा मेढ़ा पार्ट था उसको अंदर की साइड निकाल देना है, लेकिन बाहर की साइड जो है बिल्कुल फिनिशिंग से इक्वल आना चाहिए इस तरीके से। और कलर जो है चेंज करते जाएंगे बीच बीच में से, ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो इससे क्या होगा, इसका लुक जो है और ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर डार्क कलर ले लिया है। तो इस तरीके से देखिए मैंने इसको पूरे को सील के जो है यहाँ तक भर लिया है और अंदर इसके जो है मैंने डार्क कलर लिया है, बाकी मिक्स किया है सारा कलर। तो फ्रेंड्स ये इसका फाइनल लुक है और छोटे छोटे पीस से वेस्ट मटेरियल से हमने जो है इसको बनाकर तैयार किया है और बहुत ही सॉफ्ट बना है ये, क्योंकि हमने सॉफ्ट पीस ही इसके अंदर लगाए हैं। और आपके सामने है, आप इसका लुक देख सकते हो। तो बताना ज़रूर ये वाला आइडिया आपको कैसा लगा है। अगर वीडियो पसंद आए तो फिर से बोल रही हूँ, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और अच्छी अच्छी आपके लिए जो है वीडियो बनाने का मन करता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब लोग खुश रहियो, मस्त रहियो, बाय।